असलाम लेकों एर्वान एसन फारुक है उमीद करता हो आप सब खेर रहे जित से होंगे आज की नई वीडियो के साथ आपका प्यारा भाई एसन फारुक बड़लास आपके कितमत में हाजिर है जुमिरात का दिन है गोल ने जो है अपने एक और ब्रेक्स जो है वो लोग किये ह होए हैं लोग परेशान हैं क्या हो रहा है किसी को समझ नहीं आ रहा हर जगा मार्केट में तबाई मची हुए है चाहे क्रिप्ट क्रिप्टो हो फॉरेक्स हो या स्टॉक मार्केट सो मत भूलिएगा कि इस चीज की प्रेडिक्शन हमने एक साल पहले ही आपको की थी कि सारी चीजे बताई थी कि इस सूरतहाल में आपने क्या करने आप पीछे जाके वो वीडियो भी देख सकते हैं यह इस वीडियो के आखर में आपको लिंक मिलेगा यहीं पर तो वहां से भी आप देख सकते हैं आपको मालूम हो जाएगा कि क्या करना है हमेशा की तरह जो कल ह ने आपको बताया था कि गोल्ड के जो है बाय के चांसे जो है वो 70% है और सेल के चांसे जो है यहां से मजीद वो 20% है मगर फॉरेक्स मार्केट है भाई कुछ भी हो जाता है अल्ला का शुकर है हमें लॉस नहीं हुआ और प्रॉफिट हुआ उस सुरत में भी यही चीज़ मैंने कल आपको समझाई भी थी के लोग क्या करते हैं कि वो एक ही जगा जिद पकड़के बैठ जाते हैं आज उसका जो है वो एक्सपेरिमेंट भी आपके सामने है कल मैंने आपको यह चीज़ बताई थी कल की वीडियो लाजमी देखिएगा कि अगर आप एक साइट पर ट्रेड लेते हो और वो आपके फेवर में नहीं जाती तो मार्केट से जिद करते हैं लोग मजीर ट्रेड लेते रहते लेते और अगर अगर मार्केट बंद होती है वन सेवन फाइव से उपर तो सिर्फ तब आपने बाय करना है सेल के चांसेज हमने बताया थे ट्वेंटी परसेंट और हमने आपको बताया था कि यहां से मार्केट नीचे बलके इस पर में बाद में आता हूं अच्छा उसकी वज़ा क्या थी के बाय में मैं 80% शोर था मगर फिर भी हमने पैंडिंग और क्यों लगाया क्योंकि यहां पे खलका सा डाउट हो रहा था कि मार्केट उसे रिये को ब्रेक नहीं कर पा रही थी और वॉलियम भी चेंज हो रहा था स्टॉप लॉस हंटिंग स फसाया जा रहा हूँ हमने क्या किया बाय लेने की बज़ाए पैंडिंग ओडर लगाया और अल्ला का शुकर है आप देख सकते हैं के वो ट्रेड हमारी एक्जिक्यूट नहीं हुई अच्छा सेल का हमने आपको बताया था कि अगर मार्केट इस एरिये को ब्रेक करती है तो मार्केट के 167570 तक जाने के चांसेज हैं कल की वीडियो में आप जाके देख सकते हैं आपको बताया था कि अगर ये मार्केट इस एरिये को ब्रेक करें आपने कुछ नहीं करना इसको आने दे यहां तक आप देखे एक्जेक्ट मार्किट उसी एरिये तक आई पहले यहां पर आके ब्रेक लगी फिर आपको बताया था कि यहां से मार्किट उपर जाएगी और अगर मैं आपको जूम करके दिखाऊं बिलकुल मार्किट आप देखे इस एरिये तक आई ब्रेक लगी यहा वापिस गई retrace करने और हमारा जो area था उस area को hit हुआ और उसके बाद हमने selling पे sell बनने पे sell करनी थी h4 और h4 कहां पे बंद हुआ h4 बंद हुआ 1700 पे और अगर आपने मेरी बात मानी होती तो अभी आप 180 pips के profit में होते यह होता है तरीका ट्रेडिंग करने का आप यह देखें कि हम 80% buy में शोर थे सिर्फ 20% selling का हमने कहा था कल की वीडियो लाजबी देखिएगा सीखने को मिलेगा कोई और होता तो वो इस सुर्थिहाल में के 80% buy में शोर है 20% sell में शोर है वो account उड़ा चुका होता जिद करके मगर हम buy ली नहीं हमने सबर किया और sell में बैट गए जैसे हमने देखा कि market तो sell में जा रही है हमने market से जिद नहीं की और फिर भी अल्ला का शुकर है profit कमाया हम अच्छी सीख मिली होगी यहां पर वो लोग जो नए हैं पहली बार वीडियो देख रहे हैं चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और बेल का एकन क्लिक करें ताके जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं आप लोगों को फौरी notification मिले कोई वीडियो मिसना हो सीखने को और सोशल मीडिया चैनल लाजमी जॉइन करें जिनके लिंक्स नीचे दिये हैं ताके जो मैं सिगनल अपलोड करता हूं डेली बेसिस पे जिनकी एकुरेसी मोर दें 80-90 परसेंट है वो सिगनल आप ले सकें और प्रॉफिट कमा सकें यहां पर आप लोगों से रिक्वेस्ट है विडियो को लाजमी शेयर किया करें क्यूंके आपके सामने है कि हम लोगों की तमाम सर्विसज जो है फ्री ओफ कॉस्ट है जितना होता है लोगों की मदद करने की कोशिश कर रहे हängtे बदले में चिरफ आप लोगों से क्या मांगते हैं कि है आप लोगों की सपोर्ट चा अच्छा गोल्ड का अगर मैं आपको मंतली पे दिखाऊं तो यह आप देखे वन टू और यह एक बहुत ही स्ट्रॉंग एरिया है जहां पर gold की break लग सकती है अगर gold का ये area भी break हो जाता है तो gold की अगली break लगेगी तकरीवन 1650 पे और ये area है जो हमारा cell का target था 1675 का अच्छा अभी आपने क्या करना है कि अभी आपने इंतजार करना है share की तरह अपने शिकार को देखते रहो मगर अभी भागना नहीं शुरू करना market को आने ने आप इस area पे 1676 पे ये मैं आपको exact move बता रहा हूँ जो कल और अगले हफते बनेगी market यहां से आएगी उसके बाद आपने इंतजार करना है इस area पे D1 के buy में बंद होने का ठीक है D1 buy में बंद होगा उस वक्त भी आपने जो है first करें market यहां से नीचे आती है ठीक है उसके बाद D1 जो है buy में बंद होता है ये मैं सिरफ वैसी आपको मिसाल के तौर पे लाइने लगा के दिखा रहा है इसको वो नहीं समझ लिएगा ठीक है तो D1 का जो last high है वो बंद गया first करें 1700 आपने trade नहीं लेनी है आपने इंतजार करना है market का वापिस नीचे जाने का और अगर पहले D1 उसके बाद अगले दिन या उसी दिन H4 अगर buy में break करता है last high जो के 1700 का था D1 का तो आप इसको buy कर सकते हैं सिरफ उस सुरतेहाल में और फिर ये अंदाजन 1750 तक जाएगा अगर तो ये area भी break हो जाता है तो gold को आप देखेंगे जाते हुए कम असकम 1650 के आसपास तो अब ये जो है ये आपको मैंने समझाया है कि किस तरीके से जो है market move कर सकती है और क्या होने जा रहा है उमीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी दौाओं में लाजमी याद रखें kindly वीडियो शेयर कीजेगा और जम के पैसे कमाए वाटसेप का निया जो चैनल है वो हमने उसका नीचे लिंक दे दिये जो लोग कल कह रहे थे ग्रूप फुल हो गया वो आज जॉइन कर सकते है जम के पैसे कमाएं दौाओं में याद रखें अल्लाहाफिस